गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल खुरपाती Group पे। इस वीडियो में हम लोग science के Top 50 Questions, ऐसे क्वेश्चन देखेंगे जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। कैसे क्वेश्चंस? तो Top 50 science के क्वेश्चन जो बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हुए हैं, एसएससी के और railway के, दोनों कंबाइंड प्रश्न एसएससी और railway के एग्जाम में पूछे गए ये प्रश्न सभी आप लोगों को जो इस वीडियो में देखने को मिलेगा और Top 50 Questions मिलेगा और उसका आंसर भी, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं अपना आज का शानदार सेशन। पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा, कह रहा है निम्नलिखित में कौन प्रदूषण नहीं है? निम्नलिखित में कौन प्रदूषण नहीं है? S O two, C O, C O three या फिर डी डी टी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपको बता दें कि इस प्रश्न का सही उत्तर जो आपको ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि सी ओ थ्री जो है एक प्रदूषण नहीं है। क्या? सी ओ थ्री एक प्रदूषण नहीं है। बाकी ये सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और ये डी डी टी, ये सभी प्रदूषण है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न कह रहा है प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई, प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई पृथ्वी पर, हवा में, जल में या फिर किसी अन्य ग्रह पर। तो आपको बता दें कि इस प्रश्न का सही उत्तर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि प्रथम जीव की उत्पत्ति जो है जल में हुई। कहाँ पर दोस्तों? जल में हुई। उम्मीद करता हूँ अच्छे से क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। सभी प्रश्न के उत्तर इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, Top 50 Questions देखेंगे, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देखेंगे। कह रहा है जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, इस कथन का सत्यापन किया। मतलब कह रहा है कि जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, कथन है, इस कथन का सत्यापन किसने किया? लुई पाश्चर ने, वान हेलमंट ने, रॉबर्ट हुक ने या फिर ओपेरिन ने। तो आपको बता दें कि इस कथन का जो सत्यापन है ऑप्शन डी यानी कि ओपेरिन नामक साइंटिस्ट ने किया। इस कथन जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, इस कथन का सत्यापन किसने किया? ध्यान देंगे क्वेश्चन पे, ओपेरिन ने। किसने? ओपेरिन। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। कह रहा है पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होता है? थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है यहाँ पर, कॉफी पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होता है? फूलों से, बीजों से, पत्तियों से या फिर फलों से। आप तो आपको बता दें कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी, यानी कि पौधों के बीजों से जो है कॉफी प्राप्त होता है। बीजों से, किससे? बीज से जो है कॉफी प्राप्त किया जाता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। पीडीएफ हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगा इस सेशन का, ठीक है। और अपने चैनल पे मैथ्स फाउंडेशन बैच आ रहा है और बहुत जल्द जीएस का भी फाउंडेशन बैच आएगा, जो आगे एग्जाम की तैयारी करने वाले बच्चे हैं उन सभी के लिए, ठीक है। आइए देखते हैं अपना पांचवा प्रश्न। निकोटिन पाया जाता है, निकोटिन पाया जाता है चाय की पत्ती में, कॉफ़ी के बीजों में, नीम की पानी में या फिर तंबाकू की पत्ती में। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि निकोटिन जो है तंबाकू की पत्तियों में पाया जाता है। किसमें? तंबाकू की पत्तियों में जो है निकोटिन नामक जो है विषैला पदार्थ पाया जाता है, ठीक है।
अगला प्रश्न, छठा प्रश्न कह रहा है कीटर भक्षी पौधा है। कीटर भक्षी, चार पौधों के नाम दिए हैं, उसमें कीटर भक्षी पौधा कौन सा है? अमरबेल है, ड्रोसरा है, गुलाब का पौधा है या फिर नागफनी का पौधा है? बताएंगे इस प्रश्न का सही उत्तर। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि ड्रोसरा जो है एक कीटर भक्षी पौधा, यानी कि कीट वोट को ये खा जाता है, भक्ष जाता है। तो कीटर भक्षी पौधा कौन सा हो जाएगा? ड्रोसरा हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, सातवें प्रश्न की ओर हम अपने आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार मिला। चार साइंटिस्ट के नाम दिए हैं, इसमें कह रहा है कि डीएनए के मॉडल किसने प्रस्तुत किया था जिनको कि नोबेल पुरस्कार भी मिला था, और कब मिला था ये नोबेल पुरस्कार? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। तो किसको मिला था? वाटसन एवं क्रिक को, या फिर डॉक्टर एजी खुराना को, रॉबर्ट हुक को, या फिर बिग्स एवं किंग को। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि बिग्स एवं किंग को जो है डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में कौन सा पुरस्कार मिला था? नोबेल पुरस्कार। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर शत प्रतिशत क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की ओर। हम कह रहे अनुवांशिकता के जन्मदाता है, अनुवांशिकता के जन्मदाता है लैमार्क है, डार्विन है, खुराना है या फिर मेंडल है। तो बताएंगे इस प्रश्न का सही उत्तर। कई बार एग्जामों में पूछा गया ये प्रश्न है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि मेंडल जो है अनुवांशिकता के जन्मदाता है। कौन है अनुवांशिकता के जन्मदाता? तो मेंडल। कौन? मेंडल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर। मोस्ट भी आई प्रश्न है ये, इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज जाते हैं और गलती भी कर देते हैं बहुत सारे मेरे दोस्त। कह रहे आलू क्या है? आलू क्या है? जड़ है, तना है, फल है या फिर बीज है। मतलब एक पौधे का आलू जड़ हो जाएगा या फिर तना हो जाएगा या फिर फल या फिर बीज हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि आलू जो है एक तना है। क्या? आलू एक तना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दसवें प्रश्न की ओर। कह रहा है चेचक के वैक्सीन यानी वैक्सीन को सर्वप्रथम तैयार किया। चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम तैयार किया किसने तैयार किया मेरे दोस्त? लुई पास्चर ने, डॉक्टर जेनर ने, लिस्टर ने या फिर सॉल्क ने। चार साइंटिस्ट के नाम दिए हैं, बताएंगे इस प्रश्न का सही उत्तर। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि जेनर ने जो है, जेनर ने, डॉक्टर जेनर ने जो है चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम तैयार किया था। क्या हो जाएगा इस प्रश्न का सही उत्तर? ऑप्शन बी। क्या? ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ग्यारहवें प्रश्न की ओर। कह रहा है निम्नलिखित में से किस बीमारी पर काबू पा लिया गया है? चार बीमारियों के नाम दिया गया है। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी पर काबू पा लिया गया है? ऑप्शन ए टीबी पर, कैंसर पर, जोंडो के डिसऑर्डर पर या फिर जोड़ों के मतलब जोड़ों के डिसऑर्डर पर या फिर मस्तिष्क के डिसऑर्डर पर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा, टीबी पर जो है काबू पा लिया गया, मतलब इसका दवा आ चुका है और ये काबू भी पा लिया गया, तो टीबी पर जो है काबू पा लिया गया, ट्यूबरक्लोसिस पूर्ण रूप हो जाएगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं बारहवें प्रश्न की ओर। कह रहे भारत के लोगों की वसा में पाया जाता है, मतलब भारत के लोगों की वसा में कितना मतलब क्या पाया जाता है, डीडीटी कितना पाया जाता है। तो ऑप्शन है एक से बारह पीपीएम डीडीटी मतलब पार्ट्स पर मिलियन, एक से तीस पीपीएम डीडीटी या फिर इकतीस से पचास पीपीएम डीडीटी या फिर बिल्कुल ही नहीं डीडीटी पाया जाता है। डीडीटी यानी वसा की बात कर रहा है। तो आपको बता दें कि भारत के लोगों में वसा जो है इकतीस से पचास पीपीएम डीडीटी यानी ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं तेरहवें प्रश्न की ओर। कह रहे प्राकृतिक कीटनाशक एजाडी एजाडिरकटिन प्राप्त होता है। प्राकृतिक कीटनाशक एजाडिरकटिन प्राप्त होता है तंबाकू से, नीम से, आम से या फिर पपीते से। तो आपको बता दूं कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि नीम से जो है प्राकृतिक कीटनाशक जिसका नाम एजाडिक एजाडिरकटिन होता है ये प्राप्त होता है। किससे? नीम के पौधे से, यानी नीम से। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं चौदहवें प्रश्न की ओर। कह रहे एंटीबायोटिक होती हैं, एंटीबायोटिक होती हैं क्या पौधे होते हैं एंटीबायोटिक, सिरप्स होती हैं, टॉक्सिन्स होती हैं या फिर दवाएं होती हैं। तो बताएंगे इस प्रश्न का सही उत्तर। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि दवाएं जो हैं वो एंटीबायोटिक होती हैं। ठीक है, दवाएं एंटीबायोटिक होती हैं। आगे बढ़ते हैं पंद्रहवें प्रश्न की ओर। कह रहा निम्नलिखित में कौन दूध को दही बनाता है? निम्नलिखित में कौन दूध को जो है दही बनाता है? खमीर बनाता है, लैक्टोबैसिल्स लैक्टोबैसिल्स बनाता है, राइजोपस बनाता है या फिर राइबोजियम बनाता है। तो आपको बता दें कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन भी हो जाएगा दूध से दही बनने के लिए लैक्टोबैसिल्स जो है दूध से दही बनाता है। ठीक है, चलिए ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। सोलहवें प्रश्न की ओर। कह रहा है इन्फ्लुएंजा एच वन एन वन को अधिक प्रचलित रूप में जाना जाता है। इन्फ्लुएंजा एच वन एन वन को अधिक प्रचलित रूप में जाना जाता है mad cow disease, swine flu या फिर कॉमन फ्लू या फिर रेबीज। किस रोग में इन्फ्लुएंजा एच वन एन वन को अधिक प्रचलित रूप में जाना जाता है? तो स्वाइन फ्लू, ऑप्शन बी इस प्रश्न का शत प्रतिशत सत्य उत्तर हो जाएगा। सत्रहवें प्रश्न की ओर हम आगे बढ़ते हैं। कह रहा रडार का आविष्कारक कौन था? रडार का आविष्कारक रॉबर्ट वाटसन थे, फ्लेमिंग थे, बुसवाल थे या फिर ऑस्टिन थे। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा, रडार के आविष्कारक रॉबर्ट वाटसन को माना जाता है। किसको? रॉबर्ट वाटसन को जो है रडार का आविष्कारक माना जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अपना। अगला प्रश्न है हमारा, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? हृदय अंग प्रभावित होता है, फेफड़ा प्रभावित होता है, वृक्क प्रभावित होता है या फिर यकृत प्रभावित होता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा आपको ऑप्शन डी, यानी कि यकृत प्रभावित होता है एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपना।
उन्नीसवां प्रश्न हमारा कह रहा है निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? विटामिन बी सिक्स में, विटामिन बी टू में, विटामिन बी वन में या फिर विटामिन बी ट्वेल्व में? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है आपको ऑप्शन डी हो जाएगा, विटामिन बी ट्वेल्व में जो है कोबाल्ट पाया जाता है। क्या? कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न बीसवां प्रश्न कह रहा है इनमें से रक्तदाब का मापक यंत्र कौन सा है? इनमें से रक्तदाब का मापक यंत्र कौन सा है? स्फेरोमीटर है, अनीमोमीटर है, स्फिग्नोमैनोमीटर है या फिर आमीटर है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन सी हो जाएगा आपको, रक्तदाब का मापक यंत्र यानी बीपी ब्लड प्रेशर का मापक यंत्र जो आपको हो जाएगा स्फिग्नोमैनोमीटर हो जाएगा। क्या? स्फिग्नोमैनोमीटर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इक्कीसवें प्रश्न की ओर। कह रहा है विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग किया जाता है? विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग किया जाता है? यूरेनियम का, लोहा का, तांबा का या फिर एल्यूमिनियम का? तो आपको बता दें कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा आपको ऑप्शन ए, यानी कि विद्युत उत्पन्न करने के लिए यूरेनियम धातु का उपयोग किया जाता है। किस धातु का? यूरेनियम धातु का। अगला प्रश्न बाईसवां प्रश्न, लोलक की काल अवधि है। लोलक की काल अवधि द्रव्यमान के ऊपर निर्भर करती है, लंबाई के ऊपर निर्भर करती है, समय के ऊपर या फिर तापक्रम के ऊपर? तो आपको बता दें कि लोलक की काल अवधि जो आप लोगों को लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। किस पे? लंबाई के ऊपर। ऑप्शन बी इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा। तेईसवां प्रश्न कह रहा है चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? पूरब की तरफ, पश्चिम की तरफ, आकाश की तरफ या फिर उत्तर की तरफ? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है आपको ऑप्शन सी हो जाएगा, चुंबकीय सुई जो है उत्तर की तरफ संकेत करती है। किधर? उत्तर की तरफ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न चौबीसवां नंबर प्रश्न अपना देख लेते हैं। कह रहा है श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? मतलब श्वेत प्रकाश को पतली नली में कैसे पैदा करेंगे? तो तांबे के तार को गर्म करेंगे, तंतु को गर्म करेंगे, परमाणु को दलित करेंगे या फिर अणुओं को दलित करके। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है आपको ऑप्शन भी हो जाएगा, तंतु को हीट करके जो है श्वेत प्रकाश को नली में पैदा किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं पच्चीसवें प्रश्न की ओर। कह रहा है शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? शक्कर के यानी चीनी के किण्वन से क्या बनता है? इथाइल अल्कोहल बनता है, मिथाइल अल्कोहल बनता है, क्लोरोफिल या फिर एसिटिक एसिड बनता है। तो आपको बता दें कि शक्कर के किण्वन से जो है आप लोगों को इथाइल अल्कोहल बनता है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा। छब्बीसवें प्रश्न की ओर। कह रहा है कमरे को ठंडा किया जा सकता है। कमरे को ठंडा किया जा सकता है पानी के बहने से, संपीड़ित गैस को छोड़ने से, रसोई गैस से या फिर ठोस को पिघलाने से। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी हो जाएगा, संपीड़ित गैस को छोड़ने से जो है कमरे को ठंडा किया जा सकता है।
आगे बढ़ते हैं सत्ताईसवें प्रश्न की ओर। कह रहे प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का क्या तरीका है? प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का क्या तरीका है? एक प्रिज्म से रंगों को अलग किया जा सकता है, फिल्टर से रंगों को अलग किया जा सकता है, पौधों के रंगों को अलग किया जा सकता है, या फिर रंगों को अलग अलग नहीं किया जा सकता है। तो रंगों को तो अलग अलग किया जा सकता है किससे? तो एक प्रिज्म से। प्रिज्म से जब गुजारेंगे श्वेत प्रकाश को तो सात रंगों में विभक्त हो जाता है, ठीक है। आप लोग पढ़े होंगे टेंथ के फिजिक्स में। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए हो जाएगा। जब हम थ्योरी पढ़ाएंगे डिटेल में तो आपको सभी चीज़ अच्छे से बताएंगे, ठीक है। अभी एग्जाम का टाइम है इसलिए सिर्फ क्वेश्चन और आंसर उसके देखते चलेंगे, ठीक है मेरा दोस्त। चलिए अट्ठाईसवें प्रश्न की ओर हम आगे बढ़ते हैं। कह रहे सूर्य ग्रहण तब होता है जब, सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा बीच में हो, पृथ्वी बीच में हो, सूर्य बीच में हो, या फिर सूर्य चंद्रमा व पृथ्वी एक ही रेखा में हो तथा बृहस्पति उस रेखा में न हो। तो आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण तब होता है जब आपको चंद्रमा बीच में हो, यानी कि ऑप्शन ए इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा। उनतीसवें प्रश्न की ओर कह रहे हैं सबसे छोटा दिन कब होता है? सबसे छोटा दिन तेईस दिसंबर को होता है, तेईस सितंबर को होता है, तेईस जून को या फिर तेईस अप्रैल को। तो आपको बता दें कि सबसे छोटा दिन जो है आप लोगों को तेईस दिसंबर को हो जाता है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न हमारा कह रहा है सोने को घोला जा सकता है, सोने को घोला जा सकता है सल्फ्यूरिक एसिड में, नाइट्रिक एसिड में, तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा एक भाग नाइट्रिक अम्ल में तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में। तो इस प्रश्न का जो है ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल, तीन भाग एच सी एल का रेशियो तीन तथा एक भाग नाइट्रिक अम्ल, ठीक है, एच एन ओ थ्री का एक भाग लेंगे। नाइट्रिक अम्ल का सूत्र एन एच एन ओ थ्री हो जाता है और एच सी एल जो होता है आपको हाइड्रोक्लोरिक का सूत्र है, इसमें सोने को हम घोल सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इकतीसवें प्रश्न की ओर। कह रहा है चूहे को मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? चूहे को मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? इथाइल अल्कोहल से, मिथाइल आइसोसाइनेट से, पोटेशियम साइनाइड से या फिर इथाइल आइसोसाइनाइड से। तो आपको बता दें कि चूहे को मारने का जहर जो है पोटेशियम साइनाइड से बनता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। कह रहा है हाइड्रोजन को जलाने में क्या बनेगा? हाइड्रोजन को जलाने में क्या बनेगा? ऑक्सीजन बनेगा, राख बनेगा, मिट्टी या फिर पानी बनेगा। तो आपको बता दें कि हाइड्रोजन जिसको आवारा तत्व भी बोलते हैं, संकेत एच होता है, इसको जलाने में पानी बनेगा। क्या? पानी। पानी का सूत्र क्या हो जाएगा? एच टू ओ, ठीक है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तैंतीसवां प्रश्न हमारा कह रहा है मायाग्लोबिन में कौन सा धातु होता है? मायाग्लोबिन में कौन सा धातु होता है? तांबा होता है, चांदी होता है, सोना या फिर लोहा होता है। तो आपको बता दें कि मायाग्लोबिन में जो है आप लोगों को लोहा पाया जाता है। क्या? लोहा। संकेत एफ ही होता है, ठीक है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न कह रहा है एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? पेट्रोलियम से मिलती है, पृथ्वी से मिलती है, एक पेड़ से मिलती है या फिर एसिडों की रासायनिक अभिक्रिया से मिलती है। तो एस्पिरिन जो है एक पेड़ से प्राप्त होता है हमें, एक पेड़ से प्राप्त होता है एस्पिरिन। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पैंतीसवां प्रश्न है, इसके लिए आप लोगों को एक ट्रिक भी बता दूंगा, इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा आप लोग। कह रहा है पीतल कौन सी धातुओं का मिश्रण है? तो इसके लिए एक ट्रिक होता है, ट्रिक होता है पीको जी। क्या? पीको जी, बिल्कुल ये अपना ट्रिक है, ठीक है। पीको जी मतलब कह रहा है पीतल, पी आई से पीतल, पीतल कौन सी धातुओं का मिश्रण है? तो सी you copper और जेड आई, ये जेड से जेड एन से जस्ता होता है ना, तो जेड आई यानी आप लोग जस्ता, ठीक है। तो पीतल कौन सी धातुओं का मिश्रण होता है? याद रखेंगे तांबा और जस्ता। किसका? तांबा और जस्ता। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ट्रिक क्या याद रखेंगे आप? पीकू जी। क्या? पीकू जी, ठीक है। पीकू जी रखेंगे आप दिमाग में, जल्दी याद हो जाएगा और कभी भूलेंगे नहीं, ठीक है। चलिए छत्तीसवें प्रश्न की ओर हम आगे बढ़ते हैं। कह रहे जब वैद्युतिक ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब, जब वैद्युतिक ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब उष्मा की कोई हानि नहीं होती है, पचास परसेंट उष्मा की हानि होती है, तीस परसेंट उष्मा की हानि होती है, उस अस्सी परसेंट उष्मा की हानि होती है। तो आपको बता दें कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा आपको ऑप्शन सी हो जाएगा। जब वैद्युतिक ऊर्जा गति में परिवर्तित होगी तो थर्टी परसेंट उष्मा की हानि हो जाएगी, ठीक है, तीस परसेंट उष्मा की हानि हो जाएगी, ठीक है। अम्ल वर्षा होती है, सैंतीसवां प्रश्न हमारा क्या है, अम्ल वर्षा होती है कारखानों से, पेट्रोल से, कोयला जलाने से या फिर लकड़ी से। तो अम्ल वर्षा सबसे अधिक कारखानों से मतलब होती है, कारखानों से निकलने वाले कचरे या फिर उनसे निकलने वाले धुएं के कारण जो है आप लोगों को अम्ल वर्षा होती है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अपने अड़तीसवें प्रश्न की ओर। कह रहा है गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक उपयोग करेंगे आप? गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक उपयोग करेंगे? नाइट्रोजन, पोटेशियम, तांबा या फिर लोहा। तांबा और लोहा तो बिल्कुल नहीं, पोटेशियम नाइट्रोजन में कंफ्यूजन है, आपको ऑप्शन है इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। गेहूं की खेती के लिए नाइट्रोजन उपयोग करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है उनचालीसवां प्रश्न, कह रहा है जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लगाया जाता है, पृथ्वी पर लाया जाता है, लाया जाता है तो इसका द्रव्यमान बदल जाएगा, इसका भार बदल जाएगा, परंतु द्रव्यमान नहीं, यहाँ पर भार होगा, मिस्टेक हो गया टाइपिंग, भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं, भार और द्रव्यमान बदल जाएंगे, न द्रव्यमान और न ही भार बदलेगा। तो जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाएगा तो उसका भार जो है बदल जाएगा, परंतु द्रव्यमान सेम टू सेम रहेगा, ठीक है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं चालीसवें प्रश्न की ओर। करे आप लिफ्ट में खड़े हैं, लिफ्ट में फर्श पर आपके द्वारा, आपके भार द्वारा लग रहा बल लिफ्ट में 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से ऊपर जाते समय शून्य होगा। लिफ्ट के 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे आते समय शून्य होगा। जी हाँ, ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ठीक है, तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जब थ्योरी हम पढ़ाएंगे आप लोगों को, फाउंडेशन बचने अभी समय नहीं, एग्जाम निकट है, इसलिए आप लोग क्वेश्चन आंसर देख लीजिए। थ्योरी जब पढ़ाएंगे सभी आप लोगों का डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, इकतालीसवां प्रश्न कह रहे आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? तो आपको बता दें कि सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार जो है आप लोगों को टीन और शीशे की एक मिश्र धातु का बना होता है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा। बयालीसवां प्रश्न कह रहा है पीतल के बर्तनों को कलई करते समय गर्म बर्तनों की सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं कौन सा होता है? अमोनियम होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, क्लोरिक एसिड का हाइड्रो होता है, या फिर अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपको ऑप्शन डी हो जाएगा, अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, ठीक है, ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तैतालीसवें प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। न्यूमेरिकल है, कह रहा है जस्ते के एक आयतन का, जस्ते के एक आयतन भाग जिसका घनत्व दिया है इकहत्तर सौ के जी पर मीटर क्यूब को दो आयतन भाग तांबा से मिलाने पर पीतल बनता है, तो पीतल का घनत्व है, तांबा का घनत्व दिया है आप लोगों को नवासी सौ के जी मीटर पर सेकंड क्यूब। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपको सॉल्व, अब जगह नहीं, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है आपको आंसर आ जाएगा आप लोगों को तिरासी हजार के जी पर मीटर क्यूब, ठीक है, तिरासी हजार के जी पर मीटर क्यूब इस प्रश्न का सही उत्तर है, ठीक है। चौवालीसवें प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। कह रहे हैं अल्कोहलिक, अल्कोहलिक खमीर का आखिरी उत्पाद क्या होता है? अल्कोहलिक खमीर का आखिरी उत्पाद जो है आप लोगों को इथाइल अल्कोहल हो जाता है। क्या? इथाइल अल्कोहल, ऑप्शन सी में दिया है, ऑप्शन सी इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा। फोर्टी फाइव नंबर प्रश्न देखेंगे हम अपना। कह रहा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि वह अभिक्रिया करता है दृश्य प्रकाश से, कांच की सोडियम ऑक्साइड से, कांच की एल्युमिनियम ऑक्साइड से, या फिर कांच की सिलिकॉन ऑक्साइड से। तो ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की बोतल में नहीं रखा जाता क्योंकि कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से जो है वो अभिक्रिया आपको कर लेता है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा।
फोर्टी सिक्स नंबर प्रश्न हम देखेंगे, कह रहा है वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है। वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, वह धातु कौन सा है? तांबा है, चांदी है, निकेल है या फिर जस्ता है? बताएंगे इस प्रश्न का सही उत्तर। तो आप लोगों को बता दें कि हरा रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है तो धातु जो है तांबा हो जाएगा। क्या? तांबा हो जाएगा। ऑप्शन ए इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा। फोर्टी सेवन नंबर प्रश्न कह रहा है कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम क्या है? कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली कृत्रिम गैस का नाम क्या है? आप लोगों को इसका नाम जो हो जाएगा आपको ऑप्शन डी एथिलीन व एसिटीन हो जाएगा। ऑप्शन डी इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा मेरे दोस्त। ठीक है, अड़तालीस नंबर प्रश्न देख लेते हैं। कह रहा है विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन एक है, क्या है? नमक है, एस्टर है, नाइट्रो हाइड्रोकार्बन है या फिर सम्मिश्रण हाइड्रोकार्बन है। तो एस्टर, एस्टर नाइट्रोग्लिसरीन एक एस्टर होता है। क्या? एस्टर होता है। ठीक है, ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। अब दो क्वेश्चन और हैं। कह रहा है जस्ते को एक बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि में बर्तन को ऋण ध्रुव बनाया जाता है, शुद्ध जस्ते को धन ध्रुव बनाया जाता है, बर्तन को ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ते को धन ध्रुव बनाया जाता है। बिल्कुल सही, ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। लास्ट प्रश्न आज का हम अपना देख लेते हैं। कमेंट बॉक्स में इसका आप लोग आंसर बता दीजिएगा और वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। ठीक है, ऐसे ही और वीडियो आप लोगों को हमारे चैनल पे आते रहेंगे। और मैथ्स का फाउंडेशन बैच आप लोगों को आ चुका है, उसमें ज़रूर जुड़ें। और मुफ्त में कंप्लीट मैथ्स आप लोगों को, अगर आप अभी से तैयारी करना चाहते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम की या तैयारी कर रहे हैं तो उसमें ज़रूर जुड़ें आप। और प्रतिदिन हमारे चैनल पे आप लोगों को वीडियो आप लोगों के उपयोगी, परीक्षा उपयोगी टेंथ, एलेवेंथ, ट्वेल्थ और कॉम्पिटेटिव का आता रहेगा, ज़रूर जुड़ें। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। और भी अच्छे अच्छे आप लोगों को जीएस का फाउंडेशन बैच, रीजनिंग का फाउंडेशन बैच सभी बहुत जल्द आप लोगों को उपलब्ध कराए जाएंगे। ठीक है, चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। इस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट में बताएंगे। कह रहा है वायु में कौन सी नोबेल गैस नहीं होती है? नियॉन नहीं होती है, हीलियम नहीं होती है, आर्गन नहीं होती है, फिर रेडॉन नहीं होती है। ठीक है।